स्वागत है आप सबका आपके अपने चानल Science Academy for All में इस बार की परिक्षा होगी आसान ये एक आर्टिकल आया है नब भरत टाइमस में उन्हों पब्लिश किया है कि असान होगी इस बार की परिक्षा देखे पैटर्न में क्या है बदलाव हम वैसे भी आपको पैटर्न में वफते पहले शुरू कर रहा है 15-5 से आपको पता है वकेशन सब्जेक्ट के एक्जाम स्टार्ट है बहुत कम लोगों के पास वह सब्जेक्ट होते है अब्जक्टिव टाइप प्रशनों की संक्या बढ़ा दी गई है इसके इलावा इस बार प्रशनों के विकल भी बढ़ पाद यह गया है पहले जो अब्जक्टिव टाइप कॉशन होते तो टैन परसेंट होते इस बारी पताया गया कि ट्वटीफाइप केशन आएंगे और उप्शन में और जिसमें होता है कि यह नहीं तो वह कर सकते आप कोशन 33 परसेंट ओप्शन कोशन है इस बारी आपके ए 33% marks में आपको option questions मिल जाएंगे तो बहुत असान है आपको बहुत अच्छे marks को achieve करना इस बार क्योंकि जो 90-95 लेके आता था marks उसको कई बारी होता था एक question ही आता 4 marks का तो वो छोड़ आता था था गलत हो जाता था उसका तो फूरे marks नहीं आपाते है था उसके तो इस बारी तो objective type question बहुत जादा बढ़ा दिये गए तो इस बारी आप फुल marks भी बहुत आराम से ले सकते एक्जाम के अंदर और लिकार इसमें कि 10 बजे के बार सेंटर में एंटरी नहीं होगी तो इस बारी आपको बहुत जल्दी पहुत जाना है क्योंकि last year leak हुए थे paper इसकी विए से इन्होंने बहुत sickness कर रखी है मैंने पहले भी बता चुका हूँ आपको 10 बजे के बार entry नहीं होगी तो इसलिए साड़े 9 बे तक आपको center में पहुत जाना है और आपको अपने roll number पे भी अपने parents के sign, principal के sign आपने sign करने साथ में आपको school का ID card जा आधार card रखना है ID का school का ID card हो तो बहुत अच्छी बात है आप उसे लेके जूर जाईएगा साथ में और आपको digital watch, wallet ये सारी चीज़े नहीं लेके जानी है जो pencil box भी लेके आएंगे वो transparent होना चाहिए, transparent होना चाहिए उसमें सब कुछ दिखना चाहिए कि उसके अंदर क्या क्या है, तो इस चीजों का बिल्कुल ध्यान रखिएगा आप जब भी exam देने जाए इसका link मैंने description में दे दिया है, कोई देखना चाहिए तो महाँ देख सकता है इस news का